दोस्तों, हम लोग अपने चैनल पर खतरनाक से खतरनाक मैकेनिकल इंजीनियरिंग चैलेंज को पूरा करते आ रहे हैं। तो इस बार भी कुछ अजूबा होने वाला है। बहुत दिन पहले हमने एक gravity battery बनाया था, जिसमें हमने सा, दो साइकिल के चक्के का यूज किया था, लेकिन वो जो है ना बहुत ही सिंपल मैकेनिज्म से हमने बनाया था। इस बार भी हम लोग इसी gravity battery को बनाने वाले हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा खतरनाक मैकेनिज्म का यूज करके और खतरनाक इंजीनियरिंग चैलेंज को पूरा करके, क्योंकि gravity battery में एक बहुत ही बड़ा चैलेंज होता है। एक तरफ तो लोड धीरे धीरे गिराना होता है और दूसरे बगल जो गियर रोटेट करता है उसे बहुत ही फास्ट रोटेट करना होता है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो सके। और वैसे मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग ये नहीं समझ रहे हैं कि gravity battery यानी गुरुत्वाकर्षण बल से चलने वाला battery होता क्या है। चलिए मैं आपको इसको सबसे आसान भाषा में बताता हूँ। एक ऐसा battery जो गुरुत्वाकर्षण बल से ऑपरेट हो। जितने भी battery हम लोग नॉर्मली यूज करते हैं उन सारे में केमिकल का यूज किया जाता है, यानी केमिकली उसमें एनर्जी को स्टोर किया जाता है, जो कुछ ना कुछ दिन के बाद कोई कितना भी अच्छा battery क्यों ना हो, लेकिन कुछ दिन के बाद ख़राब हो जाता है। लेकिन गुरुत्वाकर्षण बल से चलने वाला battery कभी भी ख़राब नहीं होता है, है ना भाभी? हाँ, थोड़ा बजा दो। Gravity battery में जब लोड ऊपर होता है तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होता है लोड में, और जब लोड नीचे की तरफ आने लगता है तो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होने लगता है, और उसी काइनेटिक एनर्जी का यूज करते हैं हम लोग electricity जनरेट करने में, और electricity जनरेट करके उस एनर्जी को हम लोग यूज कर पाते हैं। इस तरह हमें किसी भी प्रकार का केमिकल का यूज नहीं करना पड़ता है। तो चलिए आप बिना देरी किए इस खतरनाक इंजीनियरिंग चैलेंज को पूरा करना शुरू करते हैं। इस वैसे इसको देख रहे हैं ना, ये मेरी भांजी है। अरे बोल दो एक वीडियो को लाइक करने के लिए, वीडियो को लाइक करने के लिए बोलो तो, लाइक करने के लिए बोलो, लाइक करने के लिए देखिए हाथ उठा दिया, आप लाइक कर दीजिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। जैसा कि हर प्रोजेक्ट में हमें बहुत सारे सामान की ज़रूरत पड़ती है, छोटे बड़े बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो इसके लिए हम लोग पहुंच चुके हैं स्क्रैप स्टोर में, और हमें बॉल बेयरिंग चाहिए और कुछ मैकेनिज्म चाहिए। तो हमने सबसे सिंपल यहाँ पर चयन किया साइकिल का ये वाला हिस्सा। इसमें बॉल बियरिंग और धूरा वगैरह बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिक पहले से ही फिक्स है। तो इस साइकिल को काट काट करके इसमें से मैं पाँच या छः पीस ले ले रहा हूँ। अब हमें बहुत सारे गियर चाहिए, छोटा बड़ा इस तरह का गियर चाहिए। तो बड़ा गियर तो मैं स्क्रैप स्टोर से ही ले ले रहा हूँ, लेकिन छोटे गियर को मैं नया परचेज कर ले रहा हूँ साइकिल के दुकान से। अब यहाँ पर इन सारे सामान को मैंने घर पर ला दिया है और इसको एक बेस पर रख करके वेल्डिंग करना शुरू कर दे रहा हूँ। और कुछ इस तरह से इसको जो जो फिक्स करना है वो मैं फिक्स करके और इसको इस तरह से फिक्स कर रहा हूँ ताकि इस पर चैन जो चले वो बराबर चले और उतरे नहीं। उतर अगर थोड़ा सा भी इधर उधर हुआ तो वो उतर के और चैन बाहर हो जाएगा। इस तरह से खतरा भी होने का यहाँ पर डर है। तो यहाँ पर बिल्कुल सावधानी से और बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में इसे वेल्डिंग करना होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं जब हमने वेल्डिंग कर दिया है तो कुछ इस तरह से ये तैयार हो चुका है। ये फाइनल प्रोडक्ट कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। ये ऐसा लग रहा है कि केजीएफ वाला गन है। और इसका मैकेनिज्म यहाँ पर बहुत ही सिंपल है, आपको दिखाई दे देगा, लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात है। यहाँ पर देखिए किस तरह से ये चेन आपस में कनेक्टेड है। और यहाँ से मैं बिल्कुल ये लास्ट वाला हिस्सा यहाँ पर देखिए, लास्ट वाला हिस्सा मैं जब धीरे से चला रहा हूँ तो वो देखिए किस तरह से नचेगा। यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर धीरे धीरे चला रहा हूँ, वहाँ पर देखिए कितना तेज चल रहा है। यहाँ पर जब ये एक रोटेशन पूरा करेगा, ये ये बड़ा वाला एक रोटेशन जब पूरा करेगा तो यहाँ पर 50 गुना अधिक बार रोटेट होगा, यानी कि ये 50 बार रोटेट होगा। अब यहाँ पर बिना देरी किए चलिए इसको रियल टेस्ट करते हैं कि ये कैसे वर्क करेगा। और सबसे बड़ी बात मैं आपको एक और चीज बता देना चाहता हूं स्टार्ट करने से पहले, इसमें मैं अल्टरनेटर का यूज नहीं किया हूं, यानी कि जनरेटर का यूज नहीं किया हूं, इसमें मैंने मोटर का यूज किया है। अगर यहाँ पर जनरेटर का यूज करें तो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी ले सकते हैं, लेकिन इसमें फ़ायदा ये है कि ये दोनों का ही काम करेगा, यानी कि मोटर का भी और जनरेटर का भी। ये मोटर इस battery को चार्ज भी करेगा और एनर्जी भी जनरेट करेगा, यानी कि एक साथ दो दो काम कर लेगा। इसके लिए दो मोटर या जनरेटर लगाने की जरूरत नहीं है, एक ही से दोनों काम हो जाएगा। तो यहाँ पर सारा सेटअप हमारा कंप्लीट हो चुका है, तो चलिए इसे चार्ज करते हैं। तो यहाँ से मैं इस लॉक को हटा दे रहा हूँ, यहाँ से मैंने हटा दिया। तो चलिए हमारे सिस्टम को चार्ज करते हैं इस छोटे से battery से। ड्रिल मशीन का ये battery है, इससे हम लोग इसको चार्ज करेंगे। तो आ जाओ रामू, यहाँ पर यहाँ पर कनेक्ट करो। तो यहाँ पर जैसे ही कनेक्ट करेगा तो ये रिवर्स में मोटर चलने लगेगा और फिर ये चार्ज करने लगेगा। यहाँ पर हम लोग छोटे battery से चार्ज कर रहे हैं, इसको सोलर पैनल से भी चार्ज किया जा सकता है, लेकिन अभी धूप कम हो चुका है, इसीलिए हम लोग इस छोटे से battery से इसको चार्ज कर रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से ये चार्ज हो रहा है gravity battery. रिवर्स प्रोसेस इसको किया जा रहा है, जिससे वजन जो है ना नीचे से ऊपर आ जाएगा और इस तरह से ये चार्ज हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हमारा ये battery अभी फुल चार्ज है। इसमें देख सकते हैं उधर साइड में हमने 20-20 लीटर वाले बोतल में पानी भर दिया है, जिससे 40 लीटर वजन हो गया और 40 लीटर वजन को हम लोग हवा में टांग दिए हैं। जैसे ही यहाँ से हम लोग रिलीज करेंगे ये चलना शुरू हो जाएगा और साथ ही इसमें इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होना शुरू हो जाएगा। लगभग 10 वोल्ट के आसपास चलने वाला एक बल्ब है, इसको हम लोग इससे कनेक्ट कर दे रहे हैं। रामू इस यहाँ पर जरा पकड़ेगा, पॉजिटिव वायर को पॉजिटिव में और निगेटिव वायर को निगेटिव में कनेक्ट कर दे रहे हैं। और बल्ब जो है वो यहाँ पर रहेगा, थोड़ा सा शेड है तो यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर मैं वोल्ट मीटर भी जोड़ दिया हूँ। अब यहाँ पर बाकी है तो इसे छोड़ना, और छोड़ने के बाद ये कितना जनरेट करता है, कितना फास्ट चलता है, ये मजा आएगा जब देखा जाएगा, जब चलेगा तब। छोड़ा जाए रामू?
हाँ हाँ हाँ।
मजा आएगा, देखते हैं देखते हैं।
तो बहुत आएगा।
यार बहुत ज्यादा मेहनत लगा है, तो छोड़ते हैं। Ready, one two three go.
ओ भाई यहाँ पर देख सकते हैं चल दिया है और लाइट भी ग्लो कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं वोल्ट हमारा लगभग ढाई वोल्ट तीन वोल्ट चला जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं लाइट ग्लो कर रहा है। और यहाँ पर देखिए भाई साहब कितना तेज चल रहा है, तीन वोल्ट तक चला जा रहा है। और ये स्पीड देखिए यहाँ पर बहुत ज्यादा है और यहाँ पर धीरे धीरे कम हो गया है। ये देखिए कितना धीरे धीरे जा रहा है और सारा सिस्टम देख सकते हैं कितना तेज चल रहा है। वो भाई साहब बहुत ही मजा आ रहा है। ये देखिए किस तरह से परफेक्टली काम कर रहा है भाई, ये देखिए, ये देखिए कितना धीरे धीरे जा रहा है। और भाई साहब यहाँ पर देख सकते हैं दो बल्ब है, दोनों ग्लो कर रहा है। इसमें एम्पियर बहुत ज्यादा आ रहा है और स्पार्क करके देखते हैं। ये देखिए भाई साहब इसमें से स्मोक आना भी शुरू हो जा रहा है। यार इसमें एम्पियर बहुत ज्यादा, अरे भाई पूरा लो, पूरा लो, पूरा लो, पूरा लो, पूरा लो भाई, क्या हुआ? वाकई में बहुत ज्यादा कमाल तरीके से ये वर्क कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं ये बहुत ज्यादा तेज नच रहा था जबकि वो बहुत ज्यादा धीरे नच रहा था। इसमें जितना ही ज्यादा गियर ऐड किया जाएगा उतना ही ज्यादा उधर हम लोग वजन को लगा सकते हैं। इसमें और भी ज्यादा वजन लगाया जा सकता है। एक चीज मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा था जब भी ये चल रहा था कि ये कहीं सुपर फास्ट नहीं हो जाए और कहीं चेन इसका उतर नहीं जाए, नहीं तो अचानक से गिर जाएगा। यहाँ पर सुरक्षा का पूरा पूरा ध्यान रखा गया। ये देखिए रामू बैठा हुआ था ताकि उधर अगर कोई ज़्यादा वजन से अगर गिरने लगे या कुछ भी हो तो ये रोक सकता है। इसमें जो हम लोग मोटर फिक्स किए थे वो एम्पियर बहुत ज़्यादा दे रहा था और आप देखें ही कि किस तरह से एनर्जी जनरेट कर रहा था और काफ़ी अच्छा खासा इसका बैकअप भी था और इसका मैकेनिज्म भी बहुत ही परफेक्टली वर्क कर रहा था। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करना तो मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग साइंटिफिक और कुछ मज़ेदार चीज़ों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।